हेलो फ्रेंड्स, आज हम बिना अंडा का ब्रेड ऑमलेट बनाएँगे। चलिए अभी हम बनाना स्टार्ट करेंगे। अभी एक बड़ा सा बाउल ले लेंगे, इसमें डाल देंगे एक कप बेसन और इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के एक पतला वाला घोल तैयार करेंगे। देखिए ऐसे ही पतला वाला घोल आपको तैयार करना होगा। इसमें डाल देंगे थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा हल्दी पाउडर और थोड़ा सा पेपर पाउडर। सारे चीज़ को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको कवर करके पाँच मिनट के लिए रख लेंगे रेस्ट के लिए। अभी पाँच मिनट हो गया है। अभी हम इसमें डाल देंगे one by four teaspoon baking powder और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी हम एक तवा को गरम करेंगे और इसमें लगा लेंगे थोड़ा सा बटर और ब्रेड को इस घोल में डुबाएँगे और इसको तवा के ऊपर रखेंगे। जब आप इसको पकाएँगे गैस का फ्लेम को लो कर दीजिए और इसके ऊपर में डाल देंगे थोड़ा सा कटे हुए प्याज और धनिया पत्ता, थोड़ा सा पेपर पाउडर भी डाल देंगे। एक तरफ से हल्का सा गोल्डन ब्राउन होने के बाद हम इसको पलटाएँगे। इसके ऊपर में भी थोड़ा थोड़ा बटर भी डाल देंगे। अभी एक तरफ से अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गया है, अभी हम इसको पलटाएँगे और दूसरी तरफ भी हल्का सा गोल्डन ब्राउन होने के बाद हम इसको निकाल देंगे। अभी ये हो गया है, अभी हम इसको प्लेट में निकाल लेंगे और दूसरा जो ब्रेड है इसको भी ऐसे बना लेंगे। पहले आपको थोड़ा सा बटर डालना होगा और जब बटर डालेंगे गैस का फ्लेम को लो रखिए। अगर हाई फ्लेम में करेंगे तुरंत ये जल जाएगा और इसका टेस्ट ख़राब हो जाएगा। गैस का फ्लेम को लो रखिए और इसमें थोड़ा सा बटर डाल दीजिए। अभी ब्रेड को जो बेसन का घोल है इसमें डुबाएंगे और इसको तावा के ऊपर रखेंगे। और इसके ऊपर डाल देंगे थोड़े से कटे हुए प्याज और थोड़ा सा धनिया पत्ता और थोड़ा सा पेपर पाउडर भी डाल देंगे।
अभी हम इसके ऊपर थोड़ा सा बटर डाल देंगे। नीचे के तरफ से हल्का सा गोल्डन ब्राउन होने के बाद हम इसको पलटाएंगे और दूसरी तरफ से हल्का सा गोल्डन ब्राउन होने के बाद हम इसको निकाल। आप एक बार इसको घर में बनाइए। अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे, मेरे वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। Thank you for watching.